ईरान और इजरायल में बड़े तनाव और जंग के बीच केंद्र सरकार ने भारतीय नागरिकों को दोनों देशों की यात्रा न करने की सलाह दी है। इस एडवाइजरी ने इजरायल में नौकरी के लिए चुने गए बाराबंकी के सैकड़ों कारीगरों की अब चिंता बढ़ा दी है। लोगों को व्हाट्सएप के ज़रिए मैसेज मिला है कि विदेश मंत्रालय के निर्देशों के मुताबिक इजरायल की किसी भी तरह की यात्रा पर फ़िलहाल रोक लगा दी जाए और आप लोग असली जानकारी मिलने तक का इंतज़ार करें। इस एडवाइजरी के बाद इन सभी का भविष्य उधर लटक गया है, क्योंकि यहाँ अच्छी कमाई न होने के चलते सभी लोग इजरायल जा रहे थे। किसी ने कर्ज लिया है तो किसी न किसी ने ज़मीन गिरवी रख दी है और कई लोगों ने घर में रखे जेवर तक बेच दिए हैं। इसलिए ये सभी युद्ध के चलते इजरायल जाना चाहते हैं, जिससे वहाँ कमाई करके अपने परिवार की स्थिति को सुधार सकें। दरअसल बाराबंकी जिला मुख्यालय से लगभग 20 किलोमीटर दूर विकास खंड देवा में जगदीशपुर गाँव स्थित है। यहाँ के करीब 35 युवाओं का चयन इजरायल जाने के लिए हुआ था। इन सभी ने इजरायल जाने के लिए फ़्लाइट के लिए टिकट बुक करवा लिए थे। गाँव के चंदन सिंह का कहना है कि उन्होंने बीएससी तक पढ़ाई की है। काफ़ी कोशिशों के बाद जब नौकरी नहीं मिली तो वह राजमिस्त्री का काम करने लगे। इसी काम से वे अपनी और अपने परिवार की रोजी रोटी चलाते हैं। यहाँ मजदूरी करके बड़ी मुश्किल से हर महीने 10 से पंद्रह हज़ार रुपए कमा लेते हैं। जब उन्हें पता चला कि इसराइल में नौकरी के लिए टेस्ट हो रहे हैं और वहाँ हर महीने एक लाख सैंतीस हज़ार रुपए वेतन मिलेगा तो उन्होंने पंजीकरण के लिए उधार पैसे लिए, सारे कागज़ पूरे किए और फ़्लाइट का टिकट भी करवाया। इन सब में उनका काफ़ी खर्चा हो चुका है। अब ऐसे में अगर उन्हें इसराइल जाने को नहीं मिला तो उधारी चुकाने के लिए अपनी ज़मीन, जायदाद बेचनी पड़ जाएगी। वहीं गाँव के आशीष कुमार का कहना है कि 18 अप्रैल को उनकी दिल्ली से फ़्लाइट थी, लेकिन 13 अप्रैल की शाम को उन्हें फ़ोन करके बताया गया कि अभी इसराइल नहीं जाना है। अगले आदेश तक इसराइल के लिए कोई यात्रा नहीं कर सकेंगे। अब ऐसे में हम सभी लोगों को बस यही चिंता सता रही है कि ब्याज पर ली गई रकम को कैसे वापस करेंगे। वह स्टील बेचने का काम करते हैं, जिससे बड़ी मुश्किल से घर का गुजारा चलता है। वहीं प्रदीप सिंह का कहना है कि वह भी राजमिस्त्री हैं। यहाँ रोजी रोटी चलाना उनके लिए काफ़ी मुश्किल हो रहा था, इसलिए अपनी जान खतरे में डालकर भी इसराइल जाना चाहते हैं। उन्होंने श्रम विभाग में पंजीकरण करवाया, चरित्र प्रमाण पत्र, मेडिकल फिटनेस और कई दूसरे कागजात बनवाए। इसके बाद फ़्लाइट के लिए टिकट और एनएसडीसी में पंजीकरण करवाया। अब ऐसे में फ़्लाइट रद्द होने के बाद उन्हें कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि अब क्या और कैसे होगा।
अरे सर यहाँ पर रोज़गार नहीं है सर ना इसीलिए वहाँ पर हम लोग जा रहे हैं।
हम्म।
वहाँ पर एक लाख सैंतीस हज़ार सैलरी है सर। यहाँ पर इंडिया में कहाँ मिलेगा सर इतना सैलरी?
अच्छा। तो यहाँ पे कितना मिल जाता है?
अरे सर यहाँ पर पाँच पाँच सौ छः सौ मिलता है।
महीने के दस।
अरे नहीं महीने का पंद्रह हज़ार मानो पाँच सौ रुपया के हिसाब से।
जी।
एक महीना काम करो तो पंद्रह दिन बैठो।
अच्छा। तो वहाँ पर अगर काम मिल जाता तो घर का आप मदद भी कर सकते थे।
वहाँ पर सर देखिए इसमें ये है कि वहाँ पर काम बारहमासी मिलेगा आपको। मतलब आपको बैठना नहीं है।